अस्सलाम वालेकुम, good morning, good afternoon and good evening. कैसे हैं प्यारे प्यारे viewers? So UP special zaika में आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ white mutton stew की रेसिपी। वैसे मेरे चैनल पर mutton की बहुत सारी रेसिपीज़ अपलोडेड हैं, लेकिन ये रेसिपी मेरी अम्मी की ऑल टाइम फेवरेट रेसिपी है। तो आज बिना टाइम वेस्ट करे इस white mutton stew की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। बहुत ही ईजी और टेस्टी रेसिपी। तो मैंने यहाँ पर लिया है कुकर, कुकर में लिया है मस्टर्ड ऑयल और जब मस्टर्ड ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा तो हम इसमें ऐड करेंगे साबुत गरम मसाले, जिसमें लिया है मैंने तीन चार लौंग, चार से पाँच काली मिर्च, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची, दो तीन जावित्री के छोटे छोटे से टुकड़े और तीन चार हरी इलायची जिसे मैंने हल्का सा क्रश कर लिया था। और ऑयल हमारा ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारे जो ये गरम मसाले हैं ये जल जाएंगे। हल्का सा एक मिनट के लिए इन्हें ऑयल में सौटे करेंगे और फिर इसमें ऐड कर देंगे साढ़े तीन सौ ग्राम के करीब बारीक कटी हुई प्याज। तो मैंने यहाँ पर जो mutton लिया है वो मैंने 300 ग्राम के करीब लिया है, तो मैं यहाँ पर 50 ग्राम के करीब अनियन ज़्यादा ऐड कर रही हूँ, क्योंकि stew में ना अनियन थोड़ा ज़्यादा जाता है, ये आप सभी को पता ही होगा। तो अनियन को हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, क्योंकि हम बनाने जा रहे हैं white mutton stew, तो इसलिए हमें अनियन को गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, नहीं तो आपका जो stew है वो डार्क कलर का हो जाएगा। तो हमें थोड़ा वाइट वाइट रखना है। तो अनियन को बस हल्का सा पिंकिश करना है कि बस ये हल्के से सॉफ्ट हो जाए और इसमें ऐड कर देंगे हम mutton. तो mutton को अच्छे से वॉश कर लिया था मैंने और ये 300 ग्राम हमारे पास mutton है, जिसमें मैंने साढ़े तीन सौ ग्राम बारीक चॉप्ड अनियन का यूज़ किया है। एक से दो मिनट तक जब तक अनियन सॉरी mutton का कलर चेंज नहीं हो जाता तब तक हम इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे और फ्लेम को हाई रखेंगे। अब इसमें डाल देंगे हम वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और जब तक अदरक लहसुन की जो रॉ स्मेल होती है ना वो नहीं निकल जाती तब तक हम इसको कंटिन्यू भूनते रहेंगे ऐसे ही। तो देखिए काफ़ी अच्छे से इसका जो अदरक लहसुन है वो भून चुका है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम कुछ सूखे मसाले जो कि इसकी एक स्पेशल इंग्रेडिएंट भी है। इसमें ऐड करेंगे हम वाइट दखनी मिर्च। तो हम इसमें सिर्फ वाइट दखनी मिर्च का यूज़ करेंगे, वन टीस्पून धनिया पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। हम इसमें रेड चिली पाउडर या फिर ग्रीन चिली का यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि अगर हमने इसमें यूज़ कर दिया तो इसका कलर चेंज हो जाएगा और फिर ये white mutton stew नहीं लगेगा। अगर आपके पास वाइट दखनी मिर्च नहीं है ना तो आप ब्लैक पेपर पाउडर भी घर पर ईज़िली कूट कर डाल सकते हैं। अब हमें देखिए हमने इसमें बहुत सारे अनियन का यूज़ किया है, तो इसमें हम पानी नहीं ऐड करेंगे और इस पर लगा देंगे तीन से चार विसल और फिर उसके बाद इसे खोल कर देखेंगे। तो तीन से चार विसल लग चुकी है, प्रेशर खुद से रिलीज़ हो चुका है। अब हम इसको चेक करते हैं। तो देखिए अनियन ने खूब सारा पानी रिलीज़ कर दिया है। अनियन खुद से अपना पानी रिलीज़ करता है, इसलिए हमने इसमें पानी नहीं ऐड किया था। और एक बार पीसेस को चेक कर लेंगे कि हमारे पीसेस सॉफ्ट हुए हैं या नहीं। अब ये जितना भी अनियन का पानी है इन सभी पानी को हम ड्राई कर लेंगे। हाई फ्लेम पर हम इसको ड्राई करेंगे और देखेंगे आपके अनियन भी है ना वो हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं।
तो देखिए पानी काफ़ी हद तक ड्राई कर लिया है हमने, इसे हाई फ्लेम पर भून रहे थे और तीन से चार मिनट लगे हैं इसको ड्राई करने में। अब इसमें ऐड कर देंगे हम फ्लेम को बिल्कुल लो करके एक कप दही। तो दही मैंने थोड़ी खट्टी सी ली है क्योंकि मैंने इसमें अनियन का यूज़ किया है और अनियन का जो फ्लेवर होता है ना वो थोड़ा मीठा होता है, तो इसलिए हल्की खट्टी दही का यूज़ किया है मैंने, ज़्यादा खट्टी दही का यूज़ ना करें। और एक कप भरकर मैंने यहाँ पर दही ली थी। जब भी हम दही किसी रेसिपी में ऐड करें तो फ्लेम को लो कर देना चाहिए, इससे क्या होता है हमारी दही फटती नहीं है। तो दो से तीन हाई फ्लेम पर, दो से तीन मिनट हाई फ्लेम पर मैंने इसको पकाया है तो दही का पानी भी बिल्कुल ड्राई हो चुका है। और अब इसमें ऐड कर देंगे हम आधा कप भरकर घर की फ्रेश मलाई। अगर आपके पास अमूल क्रीम है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। इससे बहुत ही अमेजिंग फ्लेवर आता है इस mutton stew में, बहुत ही ज़्यादा क्रीमी और शाही वाला टेक्सचर हो जाता है जो हम शादी और दावतों में खाते हैं ना white mutton stew, सेम वही फ्लेवर आता है और थोड़ा थोड़ा ना कौरमे कोरमे जैसा भी टेक्सचर आता है इसमें। तो बहुत ही मज़े का और बहुत ही टेस्टी ये mutton stew recipe बनकर तैयार होती है। लास्ट में इसमें ऐड कर देंगे चार से पाँच चॉप्ड किए हुए बादाम और चार से पाँच सूखी लाल मिर्च। इससे ये देखने में बहुत अच्छा लगता है। और बिल्कुल आधा कप से भी थोड़ा सा कम इसमें पानी ऐड करेंगे और दो से तीन लगाएंगे विसल और फिर हमारा mutton stew बनकर तैयार हो जाएगा। तो पानी की क्वांटिटी बिल्कुल थोड़ी सी रखनी है, मैंने यहाँ पर आधा कप से भी कम रखी है। इसमें लगा देंगे दो से तीन विसल। एक बार पीसेस को ज़रूर चेक कर लें, नहीं तो आप दोबारा भी विसल लगा सकते हैं। और पीसेस सॉफ्ट होने पर इस रेसिपी को सर्व करिए। तो रेसिपी हमारी बनकर तीन चार मिनट में बस तैयार हो जाएगी। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं।